मैं शमशेर की आलोचना दृष्टि को लेकर आपके सामने प्रपत्र पेश करने के लिए मैं डॉक्टर अमर ज्योति मैडम से निवेदन करता हूँ कि मैडम आके आपके सामने एक अच्छा प्रपत्र पेश करेंगे।
सभागार में उपस्थित विद्वजनों, मेरे गुरुजनों और शोधार्थी एवं छात्र मित्रों को नमस्कार। कल से शमशेर पर जो बातें हो रही थी तो दो बातें, मतलब दो शब्द बार-बार दोहराए जाए थे। शमशेर की रचनाओं में दीवानगी है, शमशेर समकालीनों में अलग है। और यही बात उनकी आलोचना दृष्टि के संबंध में भी हम देखते हैं। उनकी समीक्षा, उनकी आलोचना बिल्कुल अलग-थलग दिखाई देती है। वो किसी की गलतियां भी पकड़ते हैं अपनी रचनाओं में, वहाँ भी वो बहुत ही नज़ाकत के साथ बड़ी कोमल शब्दावली में अपनी बातें रखते हैं। या मैं कहूँ, समकालीन रचनाकारों पर उन्होंने अपनी जो आलोचनाएं प्रस्तुत की है, वहाँ उनके गलतियां या उनकी कमजोरियां आदि जो बताते हुए भी वो सीधे-सीधे बात ना करते हुए व्यंग्य की ओर मुड़ जाते हैं और बात वहाँ चुभती नहीं है। तो शमशेर की आलोचना दृष्टि पर, इसी आधार पर मैंने जो प्रपत्र प्रस्तुत किया वो आपके सामने पेश है। शब्दों के कुछ समूह हमारी चेतना पर अचानक एक हथौड़े की तरह पड़ते हैं और हमें बुरी तरह झिंझोड़ डालते हैं। वे हमारी सीमाएं बताते हैं और हमारे मस्तिष्क पर सवार होकर कहते हैं, देखो ऐसा भी सोचा जा सकता है, ऐसा भी सोचा जाना चाहिए। शमशेर बहादुर की आलोचना दृष्टि यही दिशा निर्देश करती है। शमशेर की आलोचना दृष्टि विचारों की अभिव्यक्ति नहीं करती, अपितु तीव्र प्रतिक्रियाएं व्यक्त करती है, जो सोचने पर मजबूर करती है। इसीलिए उनके शब्द सांचे से, कैनवास से बाहर चले जाते हैं, फिर भी अभिव्यक्ति अर्थ पा जाती है। लगता है शमशेर बहादुर जी अनलिखे अन अभिव्यक्त को भी पाठक की चेतना में लिख देना चाहते हैं।
शमशेर दायरे तोड़कर अभिव्यक्ति करते हैं, कारण वे सदा यथार्थ की जमीन पर ही फलते फूलते रहे हैं। पर उनके विचारों में वाम विचार चिंतन की यथार्थवादी दृष्टि का उज्जवल पक्ष अधिक मुखर है। शमशेर का चिंतन केवल कलात्मक ही नहीं बल्कि वैचारिक और चिंतनशील भी है, जो उनके सामाजिक सरोकार की पहचान कराता है। शमशेर विचारों में रोमांटिक भावबोध और सृजनात्मक चेतना के स्तर पर मार्क्सवादी माने जाते हैं तथा भाषा शिल्प के स्तर पर जनवादी। अपने आलोचनात्मक गद्य में उन्होंने कवि और कविता के भीतर उतरकर उसका विश्लेषण किया है। उन्होंने उसमें डूबकर उसे अनुभव कर उन परतों को उधेड़ने की कोशिश की जिन परिस्थितियों और मनोदशा में उसका सृजन हुआ। उनकी आलोचना दृष्टि धीमी गति से विवेच्य वस्तु के कलात्मक स्तरों को उद्घाटित करती चलती है। तो कहीं-कहीं उनके कविताओं के आवेग उनके गद्य में भी देखने को मिलते हैं, विशेषकर जब वे अपने प्रिय कवियों पर लिख रहे होते हैं। शमशेर को निराला अधिक याद आते हैं। सोलह सत्रह साल की उम्र में शमशेर ने निराला की जो कविता पढ़ी थी वह थी मौन। यह कविता उनकी चेतना में गूंजती रही। उन्होंने कहा, ये एक महान गीत है या नहीं मैं नहीं जानता, मेरे निकट तो यह महान है, मगर शुरू से ही यह मेरे मन में गूंजता रहा है और आज तक गूंज रहा है। सच तो यह है कि इसके हर पद के साथ अर्थों के साथ-साथ कितनी सारी बातें जुड़ी चली आती है। भाव या अर्थ में इसमें किसी एक जगह पर ठहराव सा नहीं है। वो भी जैसे गति में हो, किसी बाढ़ के प्रवाह की तरह लहरों का सा द्वंद्व उभरता है, मिटता है, उभरता दिखा है। उसी में क्षण की बूंद के चारों ओर जीवन का प्लावन भी है। मौन की इतनी सूक्ष्म और विस्तृत व्याख्या शमशेर के वश की ही बात थी। रामविलास शर्मा निराला के वैराट्य से इतने अभिभूत है कि इनकी छोटी बातों की तरफ ध्यान जाना संभव नहीं है। इसी तरह निवेदन और स्वप्न स्मृति सरीखी कविताएं शमशेर को एक तरह से हमेशा हॉन्ट करती रही है। निराला की इन शुरू की कविताओं में शमशेर को एक नॉस्टैल्जिक फीलिंग दिखाई पड़ती है।
इन्वर्टेड कॉमर्स में, किसी की याद, उस याद को वह एक उदात्त रूप देना, उसमें संगीत को उसका प्राण बना देना चाहते हैं। महसूस होता है जैसे घंटों झूम झूम कर, गा गा कर उन्हें लिखा गया होगा। ताल नाचने की मुद्राएं उसमें समाहित होगी। निराला की ऐसी खूबियों पर शमशेर जैसे आलोचक का ही ध्यान जा सकता है। कविता की बनावट पर शमशेर की नज़र देर तक ठहरती है। कविता की रचना प्रक्रिया पर अपनी आलोचना प्रस्तुत करना शमशेर को एक अति विशिष्ट दर्जा प्रदान करती है। एक एक शब्द काव्य पंक्तियों के संयोजन में डॉट की भूमिका और अर्थ की पहचान उन्हें बखूबी है। कविता में गीति तत्व के महत्व का एहसास भी उन्हें है। निराला में उन्हें सबसे अधिक आकर्षक चीज गीति का कविता से बखूबी जुड़ाव ही है। निराला के बाद शमशेर के सबसे प्रिय कवि मुक्तिबोध है। प्रिय लगने वालों की सूची में निराला और मुक्तिबोध का सर्वाधिक ऊपर होना शमशेर के बारे में बहुत कुछ कह देता है। देखा जाए तो मुक्तिबोध शमशेर से काफी भिन्न है। भिन्नता से विरोध ही देखने में आता रहा है, लेकिन शमशेर उन विरले लोगों में से है जिन्हें भिन्नता भी सबसे नजदीक लाती है। मुक्तिबोध को ही मुक्तिबोध को हिंदी आलोचना आलोचकों ने एक एबनॉर्मल कवि के रूप में पेश किया है, पर शमशेर ऐसा नहीं मानते। पर वास्तव में मुक्तिबोध को कैसे पढ़ा जाए वो ये बताते हैं। मुक्तिबोध की कविताओं को किसी राजदा की बातों की तरह संभल संभल कर, सोच सोच कर, बल्कि कभी-कभी दोहरा दोहरा कर पढ़ना चाहिए। किसी किसी कविता के कई अंश जासूसी उपन्यासों की भी याद दिलाते हैं, मगर वह हरगिज एक सपाटे से पढ़ लिए जाने वाले उपन्यासों के अंश नहीं है। मुक्तिबोध को निराला की परंपरा में लाकर खड़ा करने का काम शायद पहली बार शमशेर ने ही किया है। नागार्जुन का भाषा और साहित्य के रसमर्मज्ञ पंडित होते हुए भी गांव गवई के चिलम सा रफ और अपनाव भरा व्यक्तित्व शमशेर को बहुत आकर्षित करता है। यह मुंहफट कवि अक्सर उन्हें सबसे बड़ा सुलझा हुआ, सबसे आधुनिक, सबसे जागरूक कवि लगता है। शमशेर जी का स्वप्न था कि वे नागार्जुन की कोई सौ सवा सौ कविताओं का चयन करते और तब दिखा देते कि गूढ़ योजनाओं वाला यह कवि कैसे हिंदी का अद्वितीय कवि है।
सबसे बड़ा व्यंग्यकार जिसे इतिहास कभी भुला नहीं सकता, शमशेर के विचारों से आज के अत्यंत सस्ते खोखले दंभ के युग में नागार्जुन की कविताएं कीमती दस्तावेज है। केदारनाथ अग्रवाल की कविताओं में शमशेर उनका दिल आर पार देखते हैं और वह दिल भी ऐसा जो हर तरह के बुजुर्वा और अहम से पाक है। केदारनाथ अग्रवाल के कमिटमेंट की शमशेर सराहना करते हैं। उनकी प्रतिनिधि कविताओं के संकलन फूल नहीं रंग बोलते हैं की समीक्षा शमशेर ने ही की थी। केदारनाथ अग्रवाल पर आलोचकों का यह आरोप था कि वे एक फॉर्मलिस्ट कवि है। शमशेर जी के ख्याल से केदारनाथ अग्रवाल को ऊपरी तौर से ही फॉर्मलिस्ट कहा जा सकता है, वास्तविक अर्थ में वे नहीं है। इस धारणा को सुलझाने के लिए शमशेर जी तुलसीदास और केशव के उदाहरण भी देते हैं। ठीक उसी तरह जिस तरह क्रोंचे के अभिव्यंजनावाद के सिलसिले में आचार्य शुक्ल को केशव याद आए थे, शमशेर के मुताबिक केदार या त्रिलोचन या मुक्तिबोध किसी एक रूप या फॉर्म को अपना लेते हैं और उसी के माध्यम से जो कुछ कवि के नाते देखते और अनुभव करते हैं व्यक्त कर देते हैं। इस अभिव्यक्ति की प्रक्रिया में निश्चय ही रूप प्रकार को वे अपने व्यक्तित्व से प्रभावित भी करते हैं, कभी-कभी अत्यधिक प्रभावित करते हैं, जैसे मुक्तिबोध का उस फॉर्म का आधारभूत उस रूप प्रकार का अपना उनका अपना ठप्पा लगता है, मगर उस फॉर्म का आधारभूत वैशिष्ट्य पूरी तरह सुरक्षित रह जाता है। इसी सिलसिले में मसलन केशव रूप प्रकारवादी है, तुलसी नहीं। यद्यपि चौपाई और दोहों पर तुलसी की अतुलनीय असाधारण अधिकार है, जितना कि केशव सपने में भी प्राप्त नहीं करते। रूप प्रकार का यह अधिकार तुलसी को रूप प्रकार से मुक्त कर देता है। तुलसी प्रयोग करते हैं मगर रूप प्रकारवादी नहीं है। रूप प्रकार के प्रति केशव का मोह, रूप प्रकार का ही केशव के लिए कला का सीमा होना उन्हें उसी के चमत्कार में सीमित कर देता है। शमशेर इसी संदर्भ में एक और दिलचस्प मिसाल महाकवि बिहारी की देते हैं। बिहारी दोहे के रूप प्रकार पर मिटा हुआ है।
यह सही है कि बिहारी ने दोहे के आंतरिक रूप प्रकार की भी बहुत गहरी उपलब्धि की है। दूसरी और रहीम है और कबीर या तुलसी गहरे संस्कारी व्यक्तित्व जीवन का हर ऊंच नीच झेले हुए, जिनके दोहे रूप प्रकारवाद से मुक्त है। उनके दोहे में एक ऐसा सहज स्पंदन है जिसने रूप प्रकार को मोम कर दिया है। उनमें कलात्मक रस की उपलब्धि से कुछ अधिक हमें प्राप्त होता है। शमशेर कवियों या कविताओं की चर्चा करते हुए अक्सर आधारभूत मुद्दों की जड़ तक जाते हैं। कई बार ऐसा लगता है कि शमशेर सबकी तारीफ करते हैं। शायद यह आधा सच है, पर पूरा सच यह है कि उन्होंने सिर्फ उन पर ही लिखा है या कुछ कहा है जिन्हें वे किसी न किसी रूप में पसंद करते रहे हैं। एक तो उनका व्यक्तित्व भी ऐसा था जो दूसरों को किसी तरह से दुख नहीं पहुंचाना चाहते थे, पर ऐसा नहीं है कि किसी पर कुछ लिखते हुए वे सिर्फ प्रशंसा के पुल बांधते रहे हो। उन्हें जो कहना होता है वह तो वे कहते ही है, खुद स्वीकार करते भी है कि कई उनके प्रिय कवि सिर्फ उनके ही प्रिय कवि रहे हैं। गुमनाम कवियों की उन्होंने खुलकर प्रशंसा की है। बड़े नामों के ग्लैमर में लघुता की ओर दृष्टिपात करना शमशेर कभी नहीं भूलते। त्रिलोचन और शिल्प पर वे एक कठोर मत रखते हैं और यह मानते हैं कि उनके यहाँ जो कमजोरियां हैं वह सहज ही कब की दूर हो सकती थी, मगर कई बातों की तरह भाषा और शैली पर भी इनके दृष्टिकोण में एक तरह का कट्टरपन है, एक कड़ापन। इस दिशा में मैं समझता हूं कि इनके और मेरे बीच कहीं न कहीं बुनियादी मतभेद है। त्रिलोचन शमशेर के सर्वाधिक प्रिय कवियों में से है, लेकिन जहां मतभेद है वहां है। शमशेर के सामने एक और कवि है जो बड़ी ही व्यंग्यात्मक मुद्रा में उनके सामने खड़ा है, कवि सत्य शिव सुंदरम और किसान कवि और उनका पुत्र के रामविलास शर्मा। शमशेर के लिए उन्हें भूल पाना सहज नहीं है, क्योंकि वे अपने को किसी मार्क्सवादी प्रकाशन संस्था या आलोचक नहीं मानते, मगर यह सफलता बुद्धिवादी कलाकार की है। नागार्जुन की कमजोरियां, कमजोरी उनका हृदय आवेश कहा जा सकता था। इसीलिए जहां नागार्जुन सफल होते हैं, एकदम हृदय को मोह लेते हैं और हम प्रायः उनके पक्षधर की सराहना भूल जाते हैं। ऐसा समझौता डॉक्टर रामविलास शर्मा अपने केस में शायद कभी न होने देना चाहते कि उनका पाठक किसी भी कीमत पर उनके पक्षधर को भूल जाए। नागार्जुन और रामविलास शर्मा की यह तुलना किसी और के वश की बात नहीं थी। प्रभाकर माचवे को वे आधुनिक कविता का एक गंभीर विदूषक कहते हैं, हल्का और गंभीर एक साथ। अज्ञेय जी को वे चुपचाप अपना एक फेवरेट कवि मानते हैं और अपने इस फेवरेट कवि के प्रति अत्यधिक कड़ी आलोचनात्मक दृष्टि भी रखते हैं, मगर अपनी समझ के लिए, सार्वजनिक व्याख्या के लिए उन्होंने ये बात नहीं कही थी। अज्ञेय के यहाँ जो चीज़ उन्हें सबसे अधिक आकर्षित करती है वह है उनकी व्यापक और गहरी सुरुचि, जिस पर भरोसा किया जा सकता है। अज्ञेय में जो चीज़ शमशेर को खटकती और साथ ही आकर्षित भी करती रही है वह है उनका सदैव अपनी भावनाओं के प्रति सचेत रहना। कभी वह अपने को भूल नहीं सकते, खो नहीं सकते। वह बड़ी बात भी है। ऐसा आर्टिस्ट निरंतर ऊपर उठता जाएगा अगर प्रज्ञावान है और विनम्रता और क्षमा उसका आंतरिक स्वभाव है। शमशेर कभी भी अपने किसी फेवरेट कवि को अपने लिए आतंक नहीं बनने देना चाहते हैं। इसके लिए कि वह आतंक बने वे उसे छोड़ देते हैं। निराला मात्र एक अपवाद है। इसके अलावा अगर किसी मेरे फेवरेट कवि का कुछ आतंक मुझ पर है, राधेश्याम शुक्ला जी पधारे हैं, अध्यक्ष के स्थान पर उनका स्वागत है। प्लीज। हाँ बोल, बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। <laughs> शमशेर कभी भी अपने किसी फेवरेट कवि को अपने लिए आतंक नहीं बनने देना चाहते हैं। इसके लिए कि वह आतंक बने वे उसे छोड़ देते हैं। निराला मात्र एक अपवाद है। इसके अलावा अगर किसी मेरे फेवरेट कवि का कुछ आतंक मुझ पर है तो वह ईश्वर जानता है, मुक्तिबोध का है। नागार्जुन, त्रिलोचन और अज्ञेय की सफलता शमशेर के लिए हर्ष का विषय रही है। नागार्जुन और त्रिलोचन से उन्हें एक दृष्टि मिली है जिसमें वे एक व्यापक सामूहिक सत्य का दर्शन करते हैं, जबकि अज्ञेय इससे हटकर दिखाई देते हैं। अज्ञेय जी शमशेर की कला चेतना को कम ही संतोष देते रहे हैं। सुभद्रा कुमारी चौहान को शमशेर गहरी संवेदना की कवयित्री मानते हुए भी उनकी रचनाओं में कलात्मकता को स्वीकार नहीं कर पाते। पंत जी की चेतना भी शमशेर से अनछुई नहीं है। उनके मुताबिक सच तो यह है कि पल्लव में शब्द माधुर्य ने कवि को बहुत मोह लिया था। भावों के साथ उनका संतुलन गुंजन से शुरू हो जाता है, जो युगांत में गंभीर होकर आगे युगवाणी में कवि को अखरने सा लगता है। यहाँ तक कि वह अक्सर लिरिक भावना को तिलांजलि तक दे देता है। वह पहली सी कोमलता कहीं खो जाती है। ग्राम्या में वह श्री ए एक तरह से लौट आती है, यानी प्रौढ़ और गंभीर होकर। आधुनिक हिंदी कविता में प्रयोगवाद नाम की फेनोमिना शमशेर को काफी परेशान करती है। वे प्रयोगवाद को नर्वस ब्रेकडाउन का आर्ट मानते हैं। प्रयोग ही तार सप्तक का नारा है। तार सप्तक की प्रयोग धर्मिता को शमशेर ने कोई खास नया प्रयोग नहीं माना था। इसके दो कारण उन्होंने बताए थे। एक तो यह कि जिस तरह के प्रयोग का दावा तार सप्तक में किया गया था, उस तरह के प्रयोग निराला और पंत सरी के कवियों की दुनिया में मिल जाते हैं। दूसरा कारण जो तार सप्तक के प्रयोगों को न्यून करता है, यह कि वे बहुत कम सफल हुए हैं, यहाँ सिवाय अज्ञेय और रामविलास के। एक सीमित दिशा में गिरिजा कुमार के प्रयोगों की सफलता हिंदी में एक सुंदर चीज है निस्संदेह, पर वास्तव में वह भी इतनी मौलिक नहीं जितनी लगती है। ऊपर से देखने में माचवे के बिंब चित्र कवि की ओर से काफी दायित्वहीनता का परिचय देते हैं। रामविलास के प्रयोग एलिटिक है जो अधिकांश को तो इसीलिए सफल है और कुछ इस कारण कि कवि ने प्रयोगों को प्रयोग के नाते बहुत कम, शायद न कुछ के बराबर महत्व दिया है। कवियों की भावभूमि ने ही स्वयं अपने छंदों के उपकरण जुटवा लिए हैं। गजानन मुक्तिबोध की अभिव्यक्ति उनके कला प्रकारों के अनु, अनुरूप सूक्ष्म और पुष्ट नहीं है। तार सप्तक के मुक्तिबोध अपनी आंतरिक विनष्ट शांति और शारीरिक ध्वंस के ऊपर व्यक्तिवाद का कवच पहने अपने घोर मानसिक द्वंद्व से जूझ रहे हैं। वहीं अज्ञेय अपने चारों ओर वर्जनाओं का एक संसार देखता है। वह घोषित करता है कि उसका व्यक्तित्व उस सब को परास्त कर देगा, क्षार क्षार। तब वही ध्वस्त गौरव का पथ उसका पथ होगा। शेष हीन पथ वह जिस पर एक दृढ़ पैर का ही स्थान है और वह दृढ़ पैर मेरा है।
कवि पूछता है, कौन हूँ मैं, तेरा हीन दुखी पददलित पराजित, आज जो कि क्रुद्ध सर्प से अतीत का जगह मैं, मैं से हम हो गया। यह हम जनता का हम नहीं, अपने जागृत अतीत से प्राप्त हम है। शमशेर हिंदी कविता और कवियों के अतिरिक्त हिंदी से बाहर के कवियों पर भी जब बात करते हैं तो यह कह पाना मुश्किल हो जाता है कि वह कवि क्या सचमुच बाहर का है। कारण सभी से गहन आत्मीयता, पथ सबका अंत में अंत में एक है। शमशेर जी ने सैद्धांतिक आलोचना ग्रंथ या सौंदर्य शास्त्र विकसित करने के बजाय उन्होंने व्यावहारिक पक्ष पर ही सीधे-सीधे बात की है। शमशेर की व्याख्याओं और आलोचनात्मक लेखों को पढ़कर हमें उनकी कविता पर सोचने की प्रेरणा नहीं मिलती। आश्चर्य होता है कि शमशेर जैसा कवि अपने किसी भी लेख में अपनी कविताई का संकेत नहीं देता। उनके लेखों को पढ़कर एक ऐसी चिंतन प्रणाली को जानने समझने का मौका मिलता है जो ऐतिहासिक प्रासंगिकता के साथ-साथ समसामयिक सार्थकता, अर्थवत्ता और समझ पर पर्याप्त बल देती है। लुई अरागा पर लिखते हुए शमशेर जी ने एक जगह यह कहा था कि अरागा जिस सूक्ष्म समझ और अपनाव के साथ दूसरे कवियों की रचना को दाद देता है, वह महज रस्मी या बुजुर्गाना ढंग की चीज नहीं है, बल्कि उसमें अच्छी कला की जांच और तोल के साथ ऐतिहासिक परख की नजर छिपी होती है। शमशेर की आलोचना में समुद्र की गहराई और विस्तार भी है, जिसमें, जिससे उनकी अध्ययनशीलता और विचारशीलता का पता चलता है। यही कारण है कि शमशेर की समीक्षा को पढ़ते हुए गालिब, निराला, त्रिलोचन, मुक्तिबोध और पाब्लो नेरुदा को ढूंढा जा सकता है। उन्होंने अपने समकालीनों पर बहुत लिखा ही लिखा है तथा तुलनात्मक अध्ययन पद्धति को विस्तार और विविधता भी दी है। शमशेर का सारा जीवन संघर्ष और चुनौतियों से भरा कलात्मक प्रयोगशाला रहा है। यही कारण है कि अन्य कवियों की तुलना में शमशेर की आलोचना अधिक रचनात्मक, कलात्मक और सृजनशील है। धन्यवाद।